सिर्फ तीन भिंडी? जी हाँ, सिर्फ तीन ही भिंडी, क्योंकि बाकी और दो चार थी बट वो सही नहीं थी। ये ही आप देख रहे हैं थोड़ी सी सूखी सूखी सी है, बट मुझे एक आइडिया आया कि अब तीन भिंडी है, इनका क्या बन सकता है, तो कुछ तो क्रिएटिव सा बनाते हैं। वैसे ये पहली बार बना रहे हैं तो मुझे कुछ आइडिया नहीं है कि ये कैसा बनने वाला है। ये तो मेरे घर में सब बोलते हैं कि मैं बहुत अच्छा खाना बनाती हूँ, बट आज पता नहीं क्या ही होने वाला है। या तो सब हमेशा खाएंगे ही या फिर बोलेंगे आज के बाद मुझे तुम्हारे हाथ का खाना ही नहीं खाना है। और भिंडी के साथ इसीलिए मैंने ये ऑप्शन में सब्ज़ी बनाई है। आप सोच रहे होगे भिंडी दिखाते दिखाते ये इतनी सारी मिक्स वेज क्यों दिखाने लगी।
तो वो इसलिए इन केस किसी को वो रेसिपी पसंद नहीं आए तो वो ये सब्ज़ी खा सकता है। तो ये सब्ज़ी देखिए, जो भी सब्ज़ियाँ आपको गाजर, मटर, आलू और बीन्स, नॉर्मली मैंने तेल में प्याज और मिर्च का तड़का लगाया और यही सारी सब्जियां डाल दी। बेसिक किचन के मसाले डाले, हरा धनिया से गार्निश किया और ये रही सब्ज़ी हमारी रेडी है। तो चलिए पहले भिंडी वाली रेसिपी बनाते हैं। सो, भिंडी को मैंने देखिए पतला पतला सा कट कर लिया है। फ्रेश भिंडी हो तो और भी अच्छा है। ये तो देखिए थोड़ी सूखी सूखी सी है। इसमें मैंने थोड़ा सा हल्दी डाली, थोड़ा सा सब्ज़ी मसाला, मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक और फिर इसे हिलाते डुलाते थोड़ा सा बस दो मिनट के लिए रख दिया, जिससे कि अच्छे से मिक्स हो जाए, मैरिनेट हो जाए। भिंडी ने मसाले देखिए एब्जॉर्ब कर लिए हैं। अब आटे की एक लेते हैं लोई। लोई मीडियम साइज़ की लेंगे, बहुत छोटी भी नहीं लेंगे और बहुत बड़ी भी नहीं लेंगे, क्योंकि इसका पराठा हमें बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं बनाना है, मीडियम साइज़ का बनाना है। तो इसीलिए लोई को ये गोल रोल कर लेंगे और सूखे आटे में इसे डस्ट करेंगे और उसके बाद इसे बेलना स्टार्ट करेंगे। सो ये मीडियम साइज़ की रोटी हमारी तैयार हो गई है। मतलब बहुत मोटा भी नहीं बेला है, बहुत पतला भी नहीं। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, थोड़ा सा मिर्च, थोड़ा सा सब्ज़ी मसाला, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और इसे अच्छे से फैला देंगे पूरी रोटी पर। और हाँ, इसी टाइम पे आपको थोड़ा सा नमक भी डाल देना है, क्योंकि इसमें मैं नमक डालना भूल गई थी। दूसरे वाली जो मैंने रोटी बनाई उसमें मैंने नमक डाल दिया था। तो इस पर मैंने पहले ये भिंडी जो है, ये सारी भिंडी इस पर चिपका दी। देखिए ऐसे चिपकाते हुए जाएंगे। मैं नमक डालना भूल गई थी तो मैंने इसके ऊपर नमक बाद में डाल दिया था। आप पहले ही इस मसाले के साथ ही मिक्स कर देना। तो फ़िलहाल ये क्रिएटिव सा आइडिया आप लोग को कैसा लगा? देखिए हमारा भिंडी का पराठा जो है रेडी है सिकने के लिए, मतलब अभी तवे पे हमें सेकना है। तब तक मैंने सोचा चलो फटाफट से दूसरा पराठा भी ये पहले तैयार कर लें, फिर दोनों को साथ में ही फिर वन बाई वन मतलब सेकेंगे।
वैसे दिखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है बट I don't know कि क्या होने वाला है, इसका टेस्ट कैसा होने वाला है, मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है। बट मैंने बहुत ही ज़्यादा मन से बनाया है। कुछ भी बनाती हूँ तो मतलब अगर अच्छे से बनाया जाए तो अच्छा बन ही जाता है। वैसे इसे भी देखते हैं कि कैसा बनेगा तो आप लोग लास्ट तक देखना और फिर बताएँगे कि ये कैसा बना है। फ़िलहाल दिखने में तो आप देख ही सकते हो, बहुत ही यमी सा लग रहा है कि अभी खा जाऊँ। और इसके मसाले आप देख सकते हो, देखने में ही लगता है कि बहुत चटपटा सा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा बनेगा जब इसे हम सेकेंगे। तो फ़िलहाल तवा मैंने रख दिया है गरम होने के लिए, उस पर डालते हैं थोड़ा सा ऑयल और तवे पे चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे ऑयल को। वैसे ऑयल ज़रूरी नहीं है, आप इसे घी में भी बना सकते हैं। तो अभी पराठे को तवे पे डालते हैं और धीमी आंच पर सेंकते हैं, देखते हैं कि कैसा बन के तैयार होने वाला है हमारा पराठा। तो बहुत आराम से पराठे को तवे पे मैंने डाल दिया है और बिल्कुल ही धीमी आंच पे इसे पकाना है, क्योंकि भिंडी को भी हमें पकाना है थोड़ा सा कुरकुरी सी। तो जिस साइड में भिंडी हमने चिपकाई है उस साइड को बहुत ही अच्छे से पका देना है। मैं आपको थोड़ा सा उठा के दिखा दे रही हूँ कि भिंडी हमारी पक रही है और अब लगभग भिंडी पक चुकी है तो इसे पलट देते हैं। तो ये देखिए कितना टेस्टी एंड यम्मी सा लग रहा है ना। वैसे मेरे बोलने से क्या होता है, आप लोग भी एक बार इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई करना। मैं तो अभी खा के बताने ही वाली हूँ लास्ट में कि ये कैसा बना है। तो ये एक पराठा देखिए मैंने तैयार करके रखा है, दूसरा मैं सेक रही हूँ, ये जल्दी से पक जाए फिर मैं दूसरा पराठा भी तवे पे डालूँ और दोनों को सेक के तैयार करूँ, फिर जल्दी से हम खाने के लिए जाएँ। एक पराठा हमारा सेक चुका है तो फटाफट से दूसरा पराठा भी सेक लेते हैं। तो इस पराठे को मैंने पहले दूसरे साइड से पकाया, उसके बाद मैं अब जिधर भिंडी चिपकाई है उधर सेक रही हूँ। तो ये देखिए इधर भी भिंडी पक रही है, बस भिंडी फटाफट से अच्छे से पक के रेडी हो जाए। वैसे अगर थोड़ा कम अच्छा बना तो मैं आप लोग को तो पता ही है, मैंने ऑप्शन में सब्ज़ी और रोटी रखी है कि उसे भी हम खा सकें। और भिंडी भी हमारे पास तीन ही थी तो उसे चिपकाने के बाद हमारे पास सिर्फ दो ही पराठे बन के तैयार हुए हैं। वैसे देखेंगे कि कैसा बना है। वैसे अगर आप लोग को ये रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि मैं ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट सी रेसिपी जो है अपने चैनल पे अपलोड करती रहती हूँ। सो फ़िलहाल हमारे दोनों पराठे रेडी हो चुके हैं और साथ ही हम सर्व कर लेते हैं सब्ज़ी रोटी, क्योंकि देखिए ये रोटी भी मैंने सेक के रखी है। तो हम सब्ज़ी रोटी और पराठा तीनों ही सर्व करने वाले हैं। आप देखेंगे कि जो भी अच्छा लगे खाने में, या हो सकता है सारा ही कुछ अच्छा बना हो। आप इसे दही के साथ भी सर्व कर सकते हैं, दही में नमक और जीरा डाल के उसके साथ भी आप खा सकते हैं। फ़िलहाल तो देखिए मैंने ऐसे सर्व किया है सब्ज़ी रोटी और ये पराठा। वैसे खा के देखते हैं कि ये पराठा कैसा है।
तो फ़िलहाल जैसे ही मैं ये एक बाइट तोड़ने वाली हूँ, थोड़ा सा एक्साइटिंग है मेरे लिए कि ये कैसा होगा, टेस्ट करके देखते हैं कि ये कैसा है। और जैसे ही मैंने खाया तो मैंने सोचा कि वाह, ये तो बहुत ही अमेजिंग है, काफ़ी टेस्टी है ये। <laughs> ये तो मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था और ये काफ़ी अच्छा बना। और मेरा सजेशन है कि आप लोग भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। और सामने छोटा भाई बैठा देख रहा था कि ये देखो कैसा पहले से ही तारीफ़ कर रहा है, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि अच्छा ही बना है। मैंने कहा एक बाइट खा के तो देख कैसा है, तो उसने खाया और बोला इट्स गुड. सो भाई इज्जत बच गई, मतलब मैंने कुछ ट्राई किया और वो अच्छा बना। वरना तो आज के बाद अगर मैं कुछ नया ट्राई करती तो ये लोग बोलते बस खाना ही हम छोड़ने वाले हैं, आज के बाद हम खाना ही नहीं खाएंगे। तो आप लोग को ये रेसिपी कैसी लगी, कुछ सजेशन हो तो प्लीज़ कमेंट करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक newrecipe के साथ। Till then bye bye.